आफ्टर ओल एक किलर को हम लोग पकड नहीं पा रहे हैं मतलब इट इस शेम शेम के और डिपार्टमेंट विरप्पन हाथ नहीं आ रहा था क्योंकि वो जंगल में छुपा था जस्ट हमारी तरह सिटी में घुमने वाले को हम पकड नहीं पा रहे हैं पकड़ना जरूरी है होने वाले सियम को एक सियम के बेटे को उनके सालों को उसने बेरहमी से मार दिया हम लोग पुलिस के नोकरी क्यों कर रहे हैं हम लोगों को जो ट्रेनिंग मिली है उस हिसाब से हमें जान की बाजी लगा कर उस खूनी को पकड़ना होगा I want him at any cost Yes, sir नामुम्किन तुम्हारे जैसे खूनी का केस लड़ना माहपाप है मैं तुम्हारा केस कता ही नहीं लड़ूंगा पुलिस तुम्हें हर जगे खोज रही है एक सीम को, सीम के बेटे को, उनके सालों को मारने वाले पुलिस अपसरों को, पुलिस टेशन को तभाग करने वाले तुम जैसे गुनागार को, हांसी की सजा होनी चाहिए मैं गुनागारों का साथ नहीं देता मैं अन्याए का साथ नहीं देता यसे क्रिमिनल को कोड के सामने खड़ा करके उसे उसके किये की सजा दिलाता हूँ तुम ने जो गुनाग किया है उसकी सजा तुम्हें मिल के रहेगी तुम अगर यहीं रुके रहे तो मैं पुलिस को फोन करूँगा क्लाइंट की हैसियत से आये हो वापस जाओ रवाचन मत दे तेरा रेट क्या यह बता मुझे निर्दोश साबित करेगा तो एक करोड दूँगा क्यों? खरीदने आये हो? काम की फीस दे रहा हूँ तुमारे जैसों के हाँ से तो मैं पानी करना प्यूँँ और तुम सोच रहे हो कि मैं तुमसे पैसे लूँगा ए बंकर तेरी मच मच इसमें पुरे पच्चास लाग है और यह सर्फ एड़वांस है बोलो क्या पियोगे बेस्की या ब्रांडी चलेगी कुछ नहीं मुझे बस कोट में निर्दोश साबित कर दे इतना ही यो रानर सामभा निर्दोश है यस मेरा क्लाइन निर्दोश है सामभा एक सीधा साधा इंसान है यह इतने लोगों का खून कर सकता है यह नमुकिन ही नहीं मजाख है किसी आदमी ने चोटी चोरी की है कहने पर बिना किसी गवाही के किसी भी नतीजे पर ना पहुचने वाले इस कोट में बिना किसी बुक्ता सबूत के इस केस में आप फांसी की सदा की मांग कर रहे हैं जो की घलत है पुलिस वालों के सामने और पबलिक के सामने इसने कई खून किये हैं यूर अनर पुलिस वालों की गवाई माईने ने रखती गवाई देने के लिए पबलिक कोट में नहीं आई यूर अनर लाखो लोगों के सामने पब्लिक मीटिंग में राजीव गांधी को मार दिया गया गुनागार को सदा देने के लिए आठ साल लग गए इंद्रा गांधी को उनके रक्षकों नहीं गोली मार कर हत्या की वहाँ पर भी सदा देने के लिए साथ साल लगे वजा सिर्फ एक ही थी कोई गवा नहीं था बेना किसी आम आदनी की गवाई के इस केस में अदालत कोई फैसला नहीं सुना सकती पुलिस वालों की गवाई को यहां नहीं माना जा सकता क्योंकि पुलिस बिक्यू हुई है इसका मुझे पूरा यकीन है इसलिए अदालत का वक्त जाय ना करते हुए असली गुनेगार को पकड़ा जाए और मेरे क्लाइन को बाईज़त बरी किया जाए मैं यही दर्खास्त अदालत से करना चाहता हूँ That's all, Your Honor किसी गवाह के ना होने के कारण संभाजी राव पर लगे आरोफ हटाते हुए अदालत फैसला सुनाती है कि इन्हे बाईज़त बरी किया जाए रुक जाएए, रुक जाएए सार अब आपको एक पल भी उस कुरसी पर बैटने का अधिकार नहीं है खुद को जज़ कहलाने का अधिकार आपको नहीं है यहाँ न्याए मूर्ती बनकर बैटने का अधिकार नहीं है आपको क्योंकि आप एक गुनहेकार को बाईसत बरी करने की खरती कर रहे हैं एक या सिर्थ दो नहीं, अंगिनत हत्याई की है मैंने था एक होनी हुशार, होनी हुशार ए, ए समझे रहा, यह क्या, यह क्या, यह क्या पक्वास कर रहा है तुम मैंने इसे एक क्रोण रुपे का लालजने के खरीद लिया पचास लाख एडवास तक दे चुगा हुशार इसने छोटी दलीलों से आपको गुम्रा कर दिया एए पबलिक परसीक्यूटर, हासी की सजा मुझे नहीं होनी चाहिए इसे होनी चाहिए लाँ १ाँ १ाँ आई १ाँ उजा 받고 झो शाँ भी मुझे पकरने के सरोत ही है भगोडा नहीं हुमें नहीं भागूगा इसका ढ्वड़ूग सबके सामने लाकर भरे बाजारी से मारना यहीं मेरा मकस्द था सर, इसने कानून को एक खेल एक मजाग बनाके रखा था सर खुद वकील का काला कोट पहन के कानून को नोटों की स्टाड़ी पहना कर सरे बाजार खड़ा करने वाला एक दलाल है यह सार दलाल है अपनी आखों पर पट्टी बांद कर न्याय देने वाली देवी का बेटा बन कर इसे तो मुझद करनी चाहिए थी लेकिन इसने गर का कुट्टा पागल हो जाए तो उसे भी मार दिया जाता है तू भी पागल हो गया है व्यंकट सर इसकी हदकड़ी खोल दो कि एक दो को मारने वालों के लिए पुली स्टेशन और अदालत होती है हमारी आखों के सामने ही कोट में मर्डर करने वाले तेरे लिए एफ आयार और चार्जशीट वेस्ट है इंस्पेक्टर साहाब हेए हाओ झाइख को पजाने है मिस्टर प्रदीप सर शूट करने का पावर तुम्हें किस ने दिया उने वाले सीम को एक सीम के बेटे को और कई लोगों को मारने वाले यही शक्स है आज कोट में एक लोयर को भी मार दिया सर यह किसी डॉन का शूटर है क्या नो सर टेरिस्ट है नो सर एल्टीटी नहीं उल्फा नहीं फिर भी यह खूनी बन गया वजय खुछ सोचो चूट करने से पहले सोचो स्टूपिड गैट हिम तो माइचेमबर यह सर संभाजी राफ इंसान के हर काम की एक वजय होती है चीटी को भी मारते हैं तो उसकी वजय होती है कि वो हमें काटती है हम मच्छर को मा अपना गुनाह कबूल किया और तुम्हें बरी कराने वाले उस लॉयर को तुमने मार दिया इसका मतलब डेफिनिटली कोई ठोस वजय ही होगी कमिशनर की हैसियस से नहीं आम आदमी बनकर एक आम आदमी से पूछ रहा हूं मुझे इसकी वजय बताओ जानकर भी क्या करेंगे सर क्या मुझे शाबाशी दे कर मेडल देंगे मैं ये कोशिश करूँगा कि ऐसी नौबत किसी के सामने ना है वो आप नहीं कर पाएंगे सर, ये काम आसान नहीं है मैंने कब कब किस को मारा, कैसे मारा, कितनों को मारा कहां कहां पर मारा, उसकी तयार कीगे रिपोर्ट है ना सर ये फाइल तुम्हारी नहीं, मेरी है मैं जानना चाहता हूँ कि तुम्हारे साथ क्या हुआ ताकि रिकॉर्ड्स रख सको मैं नाम या फैसा कमाने के लिए नहीं समाज सुधारने के लिए IPS बनाओ ना मुझे सर्विस के दारान किये गए एंकाउंटर्स पर गर्व है और नाहीं लॉक अप डेस्क के लिए मुझे अफसोस है मेरा कोई बैंक बैलेंस नहीं है मेरी मिलकियत है इंडिपेंडेंडेंस डे पर राष्टपती का दिया हुआ गोल्ड मेडल रिपब्लिक डे पर मिला हुआ सर्टिफिकेट यह बड़पन जताने के लिए नहीं बता रहा हूँ तुम्हें यकीन दिलाने के लिए बता रहा हूँ मैं चाहता हूँ कि तुम्हारे अनुभों से समाज में सुधार ला सकूँ बताव संभाजी प्लीज कर दो अ प्लीज रहा हुआ रहा हुआ है जो अ यह कियो मार रही है तो इसे इसकी तो मैं जाण ले लोगी मुझसे कहता है मेरे सब देखने चले की क्या मतियरी मुझे जिखाएगा मुझे लेकर चल मुझे फिल्म दीखाएगा चल तेरी तो अब आप मुझे मार रहा है? फिल्म दिख्ञाने की बात करता है, फ्लाट करता है घर गई आपक बता है फिल्म के स्वाइं कि लिए मर्द को फिल्म देखने कलिए गुलाना Rण करना नहीं होता एई एजन मेरे घर पर आके बोला पी तुम देखने के लिए के छलो मैं मा को मस्का मार के यहां आया सोचा लक्षमी को भी फिल्म देखने ले जाओ तो उन्हीं तो उन्हीं तुमारी तरह पढ़ाई करके एक्जाम देकर डॉक्टर नहीं बना है बाप्रे देवर पे इतना हुक्म चलाती हो जेन पढ़ली के डॉक्टर बनेगा तब जाके सामभा लक्षमी से शादी कर पाएगा यही बात है मैं चाहता हो कि वह डॉक्टर ही अगर यह फेल हो गया तो हमारी शादी फेल हो जाएगी अगर ऐसा हुआ ना तुम्हें छोड़ूंगी नहीं चलो अब लगता है अपनी शादी के चक्कर में बिना उसे खिलाए पिलाए जबरदर्ती पढ़ाई करवाएगी मैं कॉलेज आती हो डॉक्टरी पढ़ने के लि शराभी देवदास बनकर भटकना सच्चा प्यार है प्यार की खातिर लोग जान दे देते हैं तुम्हारी तरह दूसरी लड़की नहीं ढूणते जान कैसे दू बताओ पार्क में आने के लिए ना कहती हो डिसको थेक के लिए ची कहती हो किस करने आओ तो संडल दिखाती हो प्यार का मतलब किस करना होता है क्या और नहीं तो क्या यह होट सिफ लिप्स्टिक लगाने के लिए नहीं होते असली प्यार मतलब मैं तुम्हें समझाता हूँ फेस टू फेस नोस टू नोस लिप्स टू लिप्स टू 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 बॉडी टू बॉडी जंग के किस टीसरी वार है चलोप लो में पहुंचोग नहीं शुद्रोंगे तुम लोग प्रकाश नाम का कोई नया इंस्पेक्टर है वो बहुत स्टिक्ट है इसा है पप्लिक के सामने वो आपकी टूपी उडाकर ले गया अब आप क्या करेंगे आप तो हमेशा हम जैसे गरीब आद्मियों पर ही रॉप जाड़ते आप उस पर रॉप दिखा कर दिखाएं वह आपकी लेकर गया मतलब वह आपके इज़त लेकर गया कान था वह सी एम का बेटा सर यह बताईये सीम साहब बहुत सारे गुंड में पहन के आता है क्या अभी प्रेस रिपोर्ट रखी आप में से अच्छे जनलिस्ट कौन है और बुरे जनलिस्ट कौन है यह कैसे बता पाऊंगा सच कहें तो गुंडों की बात छीड़ी तभी में समझ गया कि यह आफवा विपक्ष ने फैलाई है इसलिए मेरा नाम अधिक्यों वेरी मच्छ सब इंस्पेक्टर पेपसी इतनी हिम्मट मेरी कैप देकर आया तुँए जानता नहीं पोलीस वाले कि किससरा सुथी है अजिए इसकी इसकी इसला सुरूर पले कि अरे क्या बाई मेरे घर मेरे घर मेरे घुशके मेरे ही बेटे को मार रहे हो अरे है मिस्टर वट इस देखें सर यह देखें सर यहां पर जो कैप है तुमारी है न जी सर माय अपनी ड्यूटी पर था सर आपका बेटा मेरी कैप लेकर भाग गया और अब कुट्टे को पहना कर उसके साथ खेल रहा है सर पुलिस वालों की आन बान शान होती है यह कैप सर सीम के बेटे की यह हरकत देखकर कल हो मिनिस्टर का बेटा आकर यह बेल्ट या फिर किसी भी मंत्री का बेटा आकर यह यूनिफार्म लेकर जाएगा तो बीच रास्ते में कानून की हिज़त उत्रेगी इसलिए मैंने इसे बारा सर तुमने हंड़ेट परसंट सही किया क्यों र प्रमोशन नहीं चाहिए सर बस मुझे मेरी ड्यूटी करने दीजिए सीम का बेटा होकर ऐसी चीफ हरकत करते वे तुम्हें शर्म नहीं आई मेरे बच्चे चार लोगों के सामने उसके सर की टोपी छीन लेना गलत है लेकिन बिना किसी को पता चले उसकी टोपी के साथ उसका सर भी कलम कर दोगे न तो तुम्हें कोई नहीं पुछेगा हाँ आप से मिलने के लिए दिले से कोई आफिसर आया है ठीक है आने दो सीम स्पेशल सेक्यूरिटी फ्राम डेली क्यों कर रहे हो इतना समय हो गया अड़ी तो पेखो तो रहा है करें लेडी तो खड़े उकर उनका चेरा देखो को तुम लोग तोड़ रहा है यह तोड़ दिया आप लोग तोड़ देंगे तो यहां के आउरते जाएंगी कहाँ पर आसल बात यह बस्ती ही लिगल है इसे भी तोड़ दिया जाएगा जो भी तोड़ेगा ना उसको हम तोड़ के रख देंगे बोट मांगते वक्त कहा था यह बस्ती लीगल है सबको पके घर मिलेंगे प्रचार करते समय इसी टॉयलेट का उद्गाटन मंत्री जी ने अपने हाथों से किया था और अब अपना इसलिए बड़ी बाते कर रहा है तेरे घर में माम बहनों तो अच्छा है जमीन पर करने वाले लोगों से मेरा किसी तरह का कोई कनेक्शन नहीं है अरे उन लोगों की पहुंच बहुत उपर तक है इसलिए इस मामले से मेरा कोई संबन नहीं है कह देता हूं हां सर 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 साइट दीजिए साइट दीजिए साइट तुम कारे करता हो मैं पबलिक हूं सर अब तुम्हारी जरूरुद निकल जाओ यहां से मेरा चोटा सा कामय आप बीच में आ रहा है सर वैसे तो आज समझ नहीं अब बारे में मुझे आपसे कुछ जहा है अरै इसमें कहना क्या है रोड के राइट साइड में कॉम्पलेक्स बने हुए है और लेप्ट साइड में तुम लोगों ने कच्रा किया हूँ है वहां नजदीख ही मॉल है वहां पर स्विमिंग पूल बनाएंगे तो लोग वहां तुम सही कह रहे हो एक काम करो शहर से दूर खाली जगह पड़ी हुई है वहां जाकर बस्ती बना लो ऐसे कैसे सर इलेक्शन के टाइम पर तो अप मेरी बस्ती को अपना घर के अब तुम ज़रूरत से ज्यादा बोल रहे हो तुमको ज्यादा प्रॉब्लम है तो मंतराले मे यहीं बैठ जाए इन गंदे बच्चों को किम बुलाया यह क्या हरकत है तुमारी पोटो केच अरे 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 मेरे सोफे पे मेरी कुड़सी पे यह बच्चे क्या कर रहे है बैठो अब इनका टॉलेट तुलवा दिया ना सर तो दो नंबर करने के लिए और कहां जाएंगे इसलिए आपके घर आ गए तुम्हें अक्कल है कि नहीं यह गंदी बस्ती के बच्चों को मेरे घर पर टॉलेट करवाने के लिए लाए हो तुम कोमेडी कर रहे हो क्या कोमेडी महिया कराते हो ना टॉलेट बना के देता हो ऐसा क्यों यही पूछने आया हूँ सर जब आप लोग वोट मांगने आते हो तब सबको राशन पानी और जरूरी सुविधाई मिलेंगे ऐसे जूटे बादे करते हो और हम मान लेते हैं सर अरे इन बच्चों की हेल्थ के लिए जगे मांग रहा हूं सर आपको को सक्षम बनाने की बात करते हो और तों को 33 परसेंट रिजर्वरेशन भी दे दिया लड़की पैदा हो तो दस हजार शादी पर पचास हजार और विद्वा हो जाए तो भत्ता दे रहे हो लेकिन इस सबका क्या फाइदा और तों को रेलवे यह कोई राजनेता है क्या कि यहां बाते करने आया है अरे बच्चो बातशीत फेल हो रही है सर यहां सारे के सारे रिपोर्टर न्यूस कवर कर रहे हैं मंत्री जी के घर बच्चों ने गंदीगी की यह बात मीडिया में आ गई तो बड़ी बदनमी हो जाएगी सार इनको ज पर बाकाइदा लिख के दीजिए ना यह तो मेरे पीछे ही पड़ गया है जनारदन बस्ती के तोड़े गए टॉलेट को फिर से बना कर देने के सिलसले में मंत्री जी का आदेश भाई साहब हमने इसे तोड़ा है इसलिए फिर से बनवा कर इसकी रंगरोगन भी तो करवा रहा है ना अब मिंसिपल्टी वालों को सीधी बात समझ में नहीं आती जब हम रोड रोड कहके 2 साल रोते हैं तब रेक्शन से पहले आके रोड बनवा देते हो रोड बन देते हो रोड बनते ही ड्रेmit वाले आके उसे खो देताय तुसरे इन ठीलिफोन डिपार्टमेंट तीसरे इसारे दिन धिन एलुक्तरिक निकाल जाते हैं ये बात कोई ज किया ना इनसे शादी मैं ही करूंगी हम लोगों के थोड़े इज़त करती है इसलिए वरना इसकी मर्जी चले तो यहीं शादी करके स्वाग रात भी मना ले लिए बस्ती वालों के लिए एक अच्छा टॉयलेट बनवा दिया लगता है तुम भी अपनेता बनने की राह पर हो लेकिन प्यार में तो कोई तरक्की नहीं हुई तरक्की क्यों नहीं हुई मुझे पाक तक तो ले ही आए पाक तक तो तुम्हें लेकर आ गया लेकिन क्या फाइदा हुआ शादी होगी तब तो ना सीधे मेरे घर पे आके मेरा हाथ मांग लेना तुम्हारे पास आकर बैठ जाओ, बैठो, थोड़ा और करीब आओ, आजाओ, एक किसी लेलू, लेलो, बापरे, तुम तो एक्सप्रेस हो, तुम्हारी गोद में लेट जाओ, लेट जाओ, ऐसे ही सोने का मन करता है, सोजा, नीद आये तो घर पर आके सो सकते हो ना बिटा, बैया की तरह आवाज आ रही है, बैया, ये दो दिन से कॉलेज नहीं आये थी बैया, मिस किये हुए लेसन समझाओ बोल रही थी, अगर छूट बोलोगे तो ये केस मा तक लेकर जाओंगा, जी नहीं, हम एक दुसरे से प्यार करते हैं, सच बोलने वाले मेरी मा को बहुत पसं करेंगी, मेरे डाड को भी, सच बोलने वाले लोग बहुत पसंदे, क्या नमा तेरे डाड़ी का, MLA शिवराम कृष्ण जी, शिवराम कृष्ण जी, तुम तो बहुत बड़े घर की बेटी हो, ये शादी कैसे मुम्किन है, अमीर गरीब वाली सोच हमारे घर में कोई नहीं पत्वास बंद करो अपनी, जिसके सपने में भी कभी सोना नहीं आता ना, उसे सोने जैसे लड़की के सपने भी नहीं रखने चाहिए, पान बेचकर घर चलाते हो, एक छोटी सी पान की दुकान क्या खोली, पताने ही खुद को क्या समझने लगे हो, म्यूंसिपाल्टी वा जी है सर, पान की दुकान चलाता है, और हमसे रिष्टा जोड़ने यहां चला आया, यह मेरा भाई जैन्त है, डॉक्तर ही पढ़ रहा है, आपकी प्रिया और यह दोनों एक दूसरे से प्यार करते है, इसलिए इसके पैर धोकर अपनी बेटी साथ शादी करा दीजी, रुक तुम सरा शान प्रहोगी, हाँ बेटी, तुम सिर्फ इससे प्यार ही मत करो, शादी भी कर लो इसे, डैडी, यह क्या कह रहे है, बुद्धि बरश्ट हो गई आपकी, तुम चुप चाप अंदर जाओ, संभा जी, आप जैसा चाते थे, वैसा ही हुआ ना, जी सर, निश्च रहती, तुम्हारी सोच के अनुसार बेटी की शादी करोड़पती से करवाते, और कहीं अपनी बेटी आत्महत्या कर लेती, तो, देखो पारवती, मेरी एक बात का जबाब दो, तुम्हारे लिए तुम्हारी बेटी की खुशी जरूरी है, या फिर करोड़पती जमाई, कि अब कैप के नीचे वाला सर भी उड़ाऊंगा, इसलिए तुझे यहाँ घेरा है हमने, क्या बात है, मा अभी तक नहीं आई, क्यूशन के वज़े से लेट हुआ होगा, बहीं, क्यूशन से आने में इतना लेट, अरे मा आ गई दर्वाजा कुलो, क्या हो अब बाजी, बहुत लेट हो गई आप, हाथ मूँ धोलीजी, मैं खाना लगाती हूँ, मा खाना खाने आजाओ, किस सोच में पड़ी हो, मा, खाओ ना, अरे मा, मा जी, तक ट्यूशन लेने की ज़रूरत क्या है, मा, आराम किया करो न, ने, डिस्टर मत करना, चलो, मा, रात को तबियत खराबती फिर भी पढ़ाने जा रही हो, आज स्कूल से चुट्टी ले लो, कोई बात नहीं, बेटा, बच्चों का नुकसान क्यों करना, चलती हो, एसाई प्रकाश के जैसे करतब्य दक्ष और सिंसियर ओफिसर को जनम देने वाली उस मा को, और उन्होंने जहां डिवटी की उस बस्ती को कितना गर्व हो रहा होगा, ऐसा एसाई इस पुली स्टेशन में शायद ही कभी आएगा, उन्होंने अपना करतब्य निभाते हुए अपनी जाम दी, मुझे उन पर अभिमान है, आप सब जानते हैं, वो कितने गुणी थे, उन्होंने मुझे पहले ही बोला था कि मेरा नाम हिट लिस्ट में है, उनके काम करने के तरीके सिंसियेटी उगरवादियों को खलती थी, इसलिए उन लोगों ने उन्हें अपने रास्ते का रोड़ा समझ कर खात्म कर दिया, और वो उगरवादियों के हाथों मरकर शहीद हो गये, उन उगरवादियों की पहचान बताने वाले को, इस मामले में छोटी सी गवाही देने वाले को, छोटा सा सुबूत देने वाले को, पुलिस की मदद करने के लिए, होसला बढ़ाने के लिए, इस भरी सभा में मैं उसका सथकार करूँगा, मैं तो कहता हूँ इन उगरवादियों को नहीं, नहीं, इंस्पेक्टर को मारने वाले उग्रवादी नहीं थे, इंस्पेक्टर को उग्रवादियों नहीं मारा, दूर हटो, असली कातिलों को मैं जानती हूँ, मैंने देखाया उन्हें, सेक्यूरिटी, आपको अकल है की नहीं, मेरी आखों के सामने, एक आपको जो कहना है, इस मंच पड़ाकर कहिए, आइए, माजी, एसाई को उग्रवादियों नहीं मारा, नहीं, फिर किसने मारा, आपने देखा क्या, मैंने अपनी आखों से देखा है, कतल होते हुए अपनी आखों से देखा है, लेकिन हुनियों का नाम बताऊंगी, तब भ गारेंटी देता हूँ, खुनी को पकड़ने के लिए, अगर आप गवाही देंगी, तो मैं उसे सजा दिलवाऊंगा, आपसे नहीं होगा, आपसे कुछ नहीं होगा, मैं इस पब्लिक के सामने एलान करता हूँ, वो शक्स कोई भी हो, चाहे वो कितना भी बड़ा आदमी हो पूची पहुच वाला हो, उसे सजा होगी, जरूर होगी, और उसे सजा मैं दिलवाऊंगा, यह मैं वादा करता हूँ, बोलिये माजी, आप दर्यमत, बोलिये, इस माइक पर बोलिये, बताती हूँ, हद्याकी है, आपके बेटे ने, आपके सालों ने, है, सीम पे आरूप उनके बेटे को खुनी करती हो, उनके सालों को खुनी करती हो, तुम्हारा कहना जूट निकला, बोलिये से भून दूगा, भूनो, भून दो, हिमत है तो भून दो, मैं जो बोल रही हूँ, वो सच है, इंस्पेक्टर का सर कलम किया, इनके बेटे ने, और साथ देने वाले इनके साले मैं मैं चश्मदीद गवाँ हूँ अपना वादा निभाइए दिलाइए ना सजा दिलाइए उन सब को सजा तुम्हारे पास अकल है की नहीं एकडम से बेवकूफ हो क्या हरे मैंने तुमसे कहा था कि बेटा उस SI को मारने के लिए मैं तुम्हारी मदद करता हूँ रे चुप्राओ अधी की तरफ पात पास साले हैं किसलिए हसाने के लिए अरे मुझसे सला मश्वरा करोगे की नहीं मुझसे बिना पुछे तुम सबने खुद ही फैसला कर लिया और जाके उसका सर कलम कर दिया उस चीटी जैसे SI को कानो कान खावर हुए बिना मारना चाहिए था छी लेकिन तुमने तो अपनी मस्ती में इदर उदर देखे भी नहीं उसे मार दिया तुम्हें ये भी नहीं पता चला कि कोई देख रहा है अरे बापा लेकिन किस ने देखा तुम्हारी मौत ने देखा अब मेरी मौत बन के खड़ी है कि दिल्टों कर रहा है तुम्हारे टुकड़े टुकड़े कर दू है कितने वरतों के बाद यह पैदा हुआ है यह ओफिसर को कैसे मार सकता बंद रखो आपना वरत की तो क्या हुआ कोई शांती दूद अपने पेट से पैदा कर लिया अच्छा बेटा के लिए पुजा की जरूरत नहीं होती जो पैदा हुआ है उसे माबाप के बारे में कुस्तो सोचना चाहिए देखो वो जो औरत है वो हमारे गले का फंदा बन चुकी है अगर उस फंदे को हमेशा के लिए काट डाले तो मतलब आप बोले तो वो औरत कलकर सूरज नहीं देख पाएगी सिर्फ बोलने से काम नहीं चलेगा करके दिखाओ टरत काम झाबड़ को यह चलेगा कर दो झांज़ कुछी में इंप एफ स्वाथ से इंप करके दो हमारे तो हमें अगर में आप रयागी सीर्फ देवार्ड़ में में प्रहलों भी जड़ करके लिए भालने से काम पालेशवर पहल सोग काम पालें तो पेसा जाया काम प्राव ठाल मैं लो और ये खुछाए वगाता है लो ते जुछार में अजाए टारा जुछारा टारा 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 टो। किए छो फ़ाक वह वस हाव गौह पुझार गग्तनी प्रोग जढ खवार गगatch इब तक लेयित गह जहें तुझार गम करें अ nवचक पको कि फिर ल parenthके शुल सीनी सांभा बेटा बाहर कौन था को जंगली जानवर थे मा भगा दिया शरम आनी चाहिए मारने के लिए गए थे और पिट के वापस आ गए तुम लोग अरे एक बुढ़िया तक को नहीं मार पाया हमारे अपने ही आदमी कच्छे खिलाड़े निकले तो हम क्या करें जिया जिया नाकामी पर परदा मट डालो सुनो मेरे लॉयर को फोन करो अधान खुद्धिल के विअ नम्सकार सर यहाँ ने पेटे ने क्या क्या पठाय ना कुछ भी गियो मुझ जिय आप्लीक के बेच अधे मार्ते बार्टे कतेशन लेकर जाओ मेरे घर में आये हो चलो पुली स्टेशन जैसे हत्यारों को मैं अपने हाथों से जिन्दा जला देता लेकिन का में आपने हाथों से जिन्दा जला देता मेरे जिस्टार को ही नहीं सकते हैं इंस्पेक्टर इन सब को सेल में डाल कर एफ आयार लिखो लेकिन सीम साब अरे मैं सीम के हैसे से बोल रहा हूं केस दर्ज करो और चाश्टित तेयार करो अभी अब आप कहीं पागल तो नहीं हो गए हैं सार अरे चुप रहो यह मेरा बेटा है इसके लिए मैं इसकी काली कर्टुतों पर परदान ही डालूगा इंसान कोई भी हो सत्य सत्य होता है और न पड़े अरे मेरे बेटे की गल्ती की सजा मुझे क्यू दे रहें आप वोट ने अभी उसे गुने गार नहीं ठ्हर आया है जब ठ्हर आया जाएगा तब जन्ता के जूते खाने पड़ेंगे आप लों क्यू नहीं बोलते हैं सिया मिस्किफादो! इस केस का फैसला आने तक कुर्सी छोड़ देता हूं मेरे जैसे ही किसी काभील को इस राजी का मुखी मंत्री बना कर जब तक बेटे पर से लजाम नहीं अटता है तब तक के लिए मैं खुद ही पच छोड़ता हूं पूजा वेगेरा छोड़ो और जल्दी यहां आओ भगवान को इतना मसका मानने की जरुवत नहीं इधार आओ क्या हो जी मैंने कहाँ जल्दी चलो कहां चलना है शपत ग्रहन करने आज से इस राज्य की तुम ही मुखी मंत्री हो मैं क्यों और वो भी आपके होते हो दिल के ओपरेशन के लिए अमरीका जा रहा है ना इसलिए आप टेंपरेडी बन जाएगे पापरे मुझसे नहीं हो पाएगा मैं घर पे बैटके पूजा पाट करती हूं मैं यह सब नहीं कर पाऊंगी मतलब जो लोग पुजा पाट करते हैं वो लोग राजनीती नहीं कर सकते हैं क्या वो सब मुझे नहीं पता यह तुलसी ही मेरा घर है यह तुलसी ही मेरी माँ है यह तुलसी ही मेरा मन है यह तुलसी पुरान बाद में सुनाना चलो अभी मैं मैं तुलसी दिवी ये शपत ल बुलाकर कुल धर्म जाती सब भुलाकर आंध्र राज्य के मुख्यमंत्री के ताउर पे शपत ग्रण करती हूं मेरा नाम सूर्य कांता है क्या करती हैं आप मैं स्कूल टीचर हूं अच्छा उस दिन मर्डर कहा हुआ कब हुआ आप ने क्या देखा जज सहाब को एक बार बता सरकलम कर दिया ताइंक यू कि यूर अनर इस केस में आरोपियों की गवाग की पुष्टाश करने की बहुत जरूरत है इसलिए मुझे समय देने की कोड से मैं विंती करता हूं मुख्य मंत्री की कुर्सी पाने के लिए मैंने क्या कुछ नहीं किया लेकिन अब तो पूरा खेल ही उल्टा नजर आ रहा है उस बुड़ी औरत का मुझ बंद करने के लिए मैंने तुम्हें बुलाया और तुमने मेरे बेटे को जेल में डाल दिया सीम सहाम वोट पाने के लिए जूटी एक्टिंग करकर के आप असली राजनीती भूल गए है ऐसा लगता है नहीं तो आप मुझे बुड़िया का मर्डर करने के लिए थोड़ा टाइम तो देते मर्डर तुम कैसे शाडियंत्र रचके लेकिन आपकी तरह तलवार से नहीं ओस वरत को पागल ठेहरा के बिना आप पर तोहमत लगाए कोट में लीगल तरीके से मर्डर करूंगा मैंने क्यों गवाई धी यह सोच के बुड़िया पगला जाएगी तुम्हें तो बुखार है मां चलो हमें हॉस्पिटल चलना चाहिए इसी बात के लिए हॉस्पिटल ज मेरी एक बुरी आदत है और वो यह है आएम सिय प्रसाद आप इतनी रात को मेरे घर क्यों आये हैं कभी भी आना पड़ता है ड्यूटी ड्यूटी मैडम कोट में मनमानी कवाही देकर घर पे आकर आराम से सोचाने जैसा हमारा काम नहीं है जिंदगी और मौथ का सवाल होता है एनी टाइम एनी मॉमेंट एंक्वाइरी करनी पड़ती है सिट सिट प्लेस सिट डाउन है यू सिट सेम के बेटे ने मरडर किया आपने अपनी आखों से देखा कोर्ट में मैंने सब बताया था ना एक बार बता कर भूल जाने के लिए वो आपका घर नहीं कोट है गवाही है जिस केस से राज्यो का भविश्यत है हो सकता है ऐसे केस की गवाही है ऐसी गवाही देना गखग पढ़ाने जितना असान नहीं है इसमें आपकी जान भी जा सकती है लेकिन आपको अपने जान की परवाह ना करते हुए हम जब बुलाएंगे तब हमारे स्टेशन में आकर हमारे सवारों के जवाब देने होंगे एपर दे किस pel विश्ते साइन कर दीजिए यहाइ यहाइ गलती से हमा गटे से विश् brack गοह चल गई तो माजी की जान जा सकती है हटा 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 आपसीपर साइन कर दीजिए मैडम मैंने आपको दराया हो तो माफ कीजिए मुझे मौत का डर नहीं है सर आप जहां बोलने के लिए कहेंगे जब भी बोलने के लिए कहेंगे मैं बोलने के लिए तैयार हूँ ओ, ठैंक्स टीचर साहिबा ये हमेशा याद रखे आप इस केस की चश्मदीर गवा है आई विटनेस आधी रात को भी आपको बुलाया जाए तो आपको आना पड़ेगा एए, टेक केल एंड गुड़नाइट अल अफ्यू सत्यमेव जैते सत्य की ही जीत होती है सत्य की जीत होती है धर्म की रक्षा करने वालों की रक्षा होती है सत्यमेव, तीचर साहिबा बच्चों को जितना पढ़ायो उतना काफि है चलके जीप में बैठीे ऐसे घूर के क्या देख रही है चल के जीप में बैठिये किस लिए सर धर्म की रक्षा करने के लिए आपने कोट में गवाही दी थी ना आपने दी हुई गवाही पे हमें थोड़ा शक है आप चल कर जीप में बैठेंगी या हम खुद आपको विठाएं मूव क्या हुब तो हम ग想र्ण कि जुर्म के लिए अरेस्ट कर रहे हैं सर गया उचेप यहीं सोच रही है ना इंस्पेक्टर जुबान संबाल कर बात कीजिए तुम चुप-चाप-जीप में नहीं बैठी तो ब्रॉथल चलाने के जुर्म में अंदर कर दूँगा ब्रॉथल चलाने के जुर्म में अरेस्ट तो कर लोगे लेकिन मुझे उस बारे में ज्यादा जानकारी नहीं है सर पर इतना जानती हूं जितनी भी ओरतें ब्रॉथल चलाती हैं ना उनके बच्चे आप निकालूंगा कहा लेकिन तुमने क्या किया मेरे दिमाग के बीना आपके लोग निर्दोष बाहर नहीं आएंगे रिमार्ड में होते हुए भी आपके लोगों को बाहर आकर अपने हाथों से बढ़र करना होगा बाइजद बरी करके घर लेकर आऊंगा उसके बाद आपके तो मारना किसको है सरकल इंस्पेक्टर परदीप को बरने की कोई बात नहीं है सलाइन चड़ा देंगे तो ठीक हो जाएंगी ठेंक यू दक्टर अधे उठो अधो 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 सिट राइट सिट राइट क्यों उठाने सर डोक्टर ने आराम करने के लिए के लिए सर अच्छा जी कितने बड़े ब्यूकूफ हो तूम कल खाना खाया था इसलिए आज बिना खाये जीलोगे, हाँ, है, उठो, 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 इंसान के रूप में एक शैतान हो तुम, तुम गवाही दो मा, तुम गवाही ना दो, इसलिए तुम्हें ये डरा रहा है, लेकिन ये जो चाहता है वैसा तुम कभी मत करना मा, गवाही तुमा, तुम्हें जरूर दूंगी बिटा, जहां गवाही देनी पड़ेगी, वहां में दूंगी सूरे कांता जी, आप 9 अक्टूबर शनिवार की रात को, लकडी के पुल पे बस में बैड़ कर हिमायत नगर बस टॉप पे उतर कर घर जा रही थी, आप गांधी नगर क्लॉक टावर के पास आई, तब आपने देखा कि इंस्पेक्टर प्रकाश को कुछ लोगों ने घेर क उन्होंने उसे तलवार से मार दिया, कातिलों में, सीयम के बेटे सूरिया और सीयम के पांच सालों को आपने पहचाना, यही ना, नहीं नहीं नहीं, तलवार से मारते हुए नहीं देखा, तलवार से सर कलम करते देखा है, तब सवा नौ बज रहे थे, आपने उन लोगों क लेकिन उन लोगों ने आपको नहीं देखा, और इंस्पेक्टर का कतल करकर वो भाग निकले, उन लोगों को आपने जाते हुए देखा, वो सफेद कार से भागे थे, है न? सफेद कार से नहीं, काली कार से भाग रहे थे. अच्छे से याद करके बताईए, आपकी गवाही के वज़े से बेगुना लोगफासी पर लटक सकते हैं, इस राजिका भविश आपकी गवाही पर निरबर है, सोचकर बताईए कार सफेद थी या काली, मैं पक्का कहती हूँ काली कार थी, आपने लकडी के पुल के पास जिस काली गाली से कातिलों को जाते हुए देखा, उनका नाम साफ साफ बताईए माजी, मैं लकडी के पुल से हिमायत नगर आ रही थी, कैसे, बस से, आ रही थी, तो ये खुन आप बस से आ रही थी, तब हुआ या आपके बस के उतरने के बाद वा तब कितने बज़े थे, किलि कि कलॉक टावर के पास भाजि से हिमायत नगर में फ्लॉक कितने बज़े था नी बार बदाया ना सवा नौ बज़े एंपर गांधी नगर में उसके चौराहे पर हुआ था हुनि कौन सी रंकी कार से भागे, सफेद कार से, एक बार फिर से बादाया माजी फून कहां हुआ गांधी चौराय पर या क्लॉप टावर के पास? गांधी चौराय पर खुँन हुआ, काली आर से बनाने के चक्कर में तो हम बहुत कन्फ्यूज हो रही हो. कन्फ्यूज मैं नहीं हो रही हूँ, आप कर रहे हैं, इन्होंने इंस्पेक्टर का सर कलम किया ये सच है, मैंने देखा ये भी सच है, खून हुआ था क्लॉक टावर के पास, तब समय हो रहा था रात के सवानों, खूनी भागे थे काली कार से, इससे ज्यादे आपको और क्या तर अचानकारी चाहिए, मतलब उन्होंने तल्वार से मारा और आपने अपनी आँखों से देखा, 100% सर कलम होके गिरा था कहा आपने, कलम होके दोर गिरा, एच जटके में सिर्धर्ज अलग हुआ था, आप ऐसे ही हुआ था, अन्-दा स्पोर्ट इस्पार इस्पेक्टर क किया के सब का सर खा रही थी अब आचानक आप बोल रहीं कि तलवार दिल के आरपार की थी और उनके सालों पर इयल्जाम लगा कर राजनिति पीजित्रता करके चंता को गुंभराद करने वाला राइख करने वालाई थो anga कर दो जैंने हो सर और को रात को इन्हों रहीं की है सरugenी रागको गंधी चो राहे पर में यह लोग भाग गए वो इंस्पेक्टर हमारे एरिय का था सर मेरे बेटे की पांच शॉप पे आता था नाम था प्रदीप मैंने खुद उसे देखा है इंस्पेक्टर प्रदीप को आप अच्छे से जानती चार साल से जानती हूं मिश्टर प्रदीप अहां यही तो है इंस्पेक्टर प्रदीप को मारने वाले तो पहले ही से कस्टडी में थे तो फिर मारा हुआ आपने खुद बाखुद कैसे आ गया कल तो इसे यो रानर अब तक मुझे लगता था कि यह केस पेचीदा है अब तक इनकी बाते सुनके लगा कि यह केस राजनीत स्टिक शर्यंत रहे लेकिन इनकी मानसिक स्थिती को देखकर मुझे बड़ा अफसोस हो रहा है इनका पागलपन साबित करने के लिए आपके टेबल पर रखेवर डॉक्टर के रिपोर्ट गवा है जो घटनाए हुई नहीं उन घटनाओं के बारे में इने ब्रहम होता है और ये कुछ भी बोलती है जब बस इनकी तरफ आती है तो इनको लगता है कि वो बस इने कुछलने के लिए आ रही है होस्पिटल में सिरिंज को देखकर तलवार समझ के डर जाती है घर में रसी देखती है तो साप आगया सोच के अंगामा करती है इस बात को साबित करने के लिए वो रिपोर्ट्स कवा है यस चीज कंप्लीटली मैड सच कहूं तो सच कहूं तो इन्होंने अपने बदन पर साली पहनी है या या नहीं यह भी इनको नहीं पता है कॉंग्रेचुलेशन्स वकील साहब कॉंग्रेचुलेशन्स इस भरे कोट में जो अपनी आखुं से देखा वो सच बताने वाली को आपने पागल साबित कर दिया मुझे तो लग रहा है यह कोट नहीं बलकि पागल बनाने की दुकान है महानज़त साहब सत्यमेव जैते का पाठ सबको जिंदगी भर पढ़ाने वाली मुझ जैसी टीचर को सत्य बोलने पर कितनी जिल्लत और कितनी तकलीफ सहनी पढ़ रही है ये इस वकील की बदौलत आप खुद देख रहे हैं जो देखा वो बताने के लिए मैं आगे आई तो मुझे कन्फ्यूस करने के लिए इन लोगों ने पहला जो खुन हुआ उसकी थोड़ी दूरी पर दूसरा खुन करने का नाटक रच्चा आधी रात को मेरे घर पे पुलिस वाले आए और इतनी रात को क्या मैं वहाँ पैसे कमाने गई थी इस तरह के सवाल मुझसे पूछे गए मैं बच्चों को पढ़ा रही थी तब ही स्कूल में आकर मुझे पर ब्रॉतल का इल्जाम लगा कर मुझे पुलिस जीप में बिठा कर ले जाया गया सच कहूं तो खून करने वालों को छोड़ कर खून होते हुए देखने वाली को अजीब और गरीब गंदे-गंदे सवाल पूछ कर मेरा मान सिक्छल करने की कोशिश की गई बच्चों को पढ़ाने वाली प्राइमरी टीचर मैं, पान की दुकान चलाने वाला मेरा बेटा, हमने कभी नहीं सोचा था कि हम मुख्य मंत्री बनेंगे या प्रधान मंत्री बनेंगे सर, हमने कभी नहीं सोचा था, मेरे सच बताने के बावजूद मरने वाला तो वापस नह आएगा पर खून करने वालों की अकल ठीकाने आ जाए इसलिए मैं गवाही देने आई थी पर मुझे ही पागल टहरा दिया गया आपने पागल सिर्फ मुझे ही नहीं यहाँ पर बैठे सब को पागल बना दिया है जट सहब मेरी मांसिक स्थिती अच्छी है इसलिए बता रही हूँ मैंने जो पहना है वो साड़ी है यह मैं जानती हूँ आपने काला कोट पहना है यह मैं जानती हूँ वो मेरा बेटा संभाजी है, वो मेरी भतीजी लक्षमी है, वो मेरा छोटा बेटा जैन्थ है, ये मैं जानती हूँ, मेरी मानसिक परिस्थिती अच्छी है, इसलिए बता रही हूँ, इसका नाम रंगा नायक है, उन्हें गारों को बरी करा के बहुत पैसे कमाया है, ये मैं ज जानती हूँ, नयाई की देवी ने आखों पर पठ्थी बांध रखिये, ये जानती हूँ, जिसके मरने ने का मुझे ब्राम हुआ, प्रदीपह मैं जानती हूँ, ये, ये रिवॉल्वर इसे, मैं जानती हूँ, इससे गोली दागदू तो, गोली आर पार हो जाएगी, और उ से कैसे चलाना है ये भी मैं जानती हूँ अन्याई को टुकरा कर न्याई को अपनाने वाले इस समाज में जूटे लोगों ने अपनी सत्ता कायम किये ये भी मैं जानती हूँ मैं जानती हूँ सत्य में उजहे देव Alright, let's go. हुष हाँ सत्यमेव जैते देखाना सब मेरी माँ को मार दिया गवाही देने के लिए गवाही देने के लिए पार-भार स्टेशन और कोट के चक्कर लगवाए मेरी माँ को परेशान कर दिया सर्ओं बात समझ में आई सर्ओं कि कोट में गवाही देने के यह लोग कत्राते क्यूं है मुझे इस बात का बहुत खेद है संभाची फूलों की दुकान पर जाओ तो फूल मिलते हैं पाता इक पैटरोल वाट ये पेटाऊ पर जाओ जो तो पैटरोल मिलता है, लेकिन याय आलमे जाने पर भी जांज कल याय नहीं मिलता है तुलसी देवी, देखो, तुलसी देवी, तुम्हारा बेटा निर्दोष है ऐसा फैसला दिया दालतने, हाँ, तीन महिनों से जो केस चल रहा था आज वो अखिर कर खत्म हो गया, अब मैं भी टेंशन फ्री तुम भी टेंशन फ्री, थूम भी टेंशन फ्री, थांक यू, इस्तिफा देदो, और मैं शपत ग्रहन कर लेता हूँ, काफे महनत करके आये हो, जाकर आराम कीजिए, रेस्ट करूँगा तो, राष्ट्र पती घर पर आएंगे, कहेंगे, अपना सेवा कारे शुरू कीजिए, जितनी सेवा की है, उतनी काफी है, अंदर जाके शाल ओड़ सारे पार उड़ जाएंगे, सीम की कुरसी बाहर वालों को दूँगा, तो हमेशा के लिए कुरसी खो दूँगा, सोचके, अपने ही घर में, मैंने अपनी बीवी को सीम की कुरसी दे दी, और तुमने बिना मारे, बिना बोले ही वार कर दिया, मैं तुम्हें, अरे चुपे, घर की तुलसी को प्रदक्षिना करके पुन्य कमाने वाली तुलसी देवी को सीम तुलसी देवी बना दिया, मैंने, अब तुम चुप चाप इस्तिफा देती हो, या चोटी पकड़के तुम्हें इस्तिफा देने पर मजबूर करो, बापरे, उट भी नहीं पा रहा हू, ल अमा, अमा, अअ, क्या है ये, आप हम पर अविश्वास दिखा रहे हैं, कुछ करने जाहें तो असममंति दिखा रहे हैं, मुझे पताएए आप हमारे पक्ष में हैं, या विपक्ष में, भारतिय समविधान के तहट सत्तारुडू पक्ष के लोग भी असाहमति दर्शा सकत हैं, तो असाहमति को दबाया जाए तो अविश्वास पैदा होता है, बलाई इसी में है कि आप चुपचा पत छोड़ दीजे, क्यों पत छोड़ दू में, मैंने क्या गलती किये वो तो बताईए पहले, आप पर कंभीर आरोप लगे हुए हैं, इसलिए, आरोप करने वाला इंसान कौन है, और मैंने गलती क्या की है, वो बताईए, आरोप लगाने वाले आपके पती हैं, सीम पद वापस मांगा, तो आपने उन्हें अपाहिज बना कर पलंक पर लिटा दिया, उन्होंने खुद ये बात फोन करके बताई है, आहे भगवाल, हमारी चुखली करता है रेड की हड़ी टूटी तो तु मांने काम करना बंद कर दिया, क्या? चड़ी पहन के नाख पोस्ते घुमते थे, तब से मैंने तुम लोगों को पाल पोस्त के बढ़ा किया, आरे बगवाल, हमारे तुलसी, तुम तो पती वरता थी ने, दिन राद पूजा पाठ करती थी, मैं तुम्हारा पती हो और तुम मुझे भाईयों से पिटवा रही हो, अरे तुलसी, तुम साब को आज़े दिखाता है, लगता है अम्रास ने तुम्हारा टिकट भाड़ दिया है, इसमें जितनी गोलिया है तुम्हारे सीने में उतार दूँगा, अरे तत्नार, रुक जा अब अगर एक बार भी घर की बाद बाहर गई, तो मैं बिना सिंदूर के खूमने के लिए तैयार हूँ, सुनो मेरे भाईयों, चलो शिवराम कृष्ण जी, दीदी के खिलाफ अभिश्वास प्रस्ताव दाखिल करने जा रहे हैं देखिए भाई साथ, यह पार्टी का निर्ने है निर्ने चाहे किसी कभी हो, दीदी के साथ अन्याय हुआ तो को हराम बच जाएगा, किड्नैप हो जाएगी तुम्हारी बेटी मेरी बेटी को किड्नैप करने की धमकी देकर मुझे डराऊ मत, पार्टी की प्रतिष्ठा मेरे लिए मुख्य है मुझे यहां क्यो लाए हो जिन्दगी में कुछ सीखना हो तो उसके लिए खास जगा भी होती है खेलने के लिए प्लेग्राउंड, पढ़ने के लिए लाइबरी, फिल्म के लिए सिनेमा घर, लवर्स के लिए लवर्स पॉइंट, देखो इस इस टू मच काहे का टू मच, गौतम बुध में क्या कहा जानती हो, क्या कहा है, मन को काबू में करके उद्धि प्राप्त करने को कहा है, तुमको न, लव सेंस ही नहीं है, उन्होंने साइलेंस कहा था, किसको, हमारे इन लव बर्स को ची-ची, कितने बेशरम है, शर्म किस बात की, गवर्मेट ने ये पार्क हमारे लिए तो बनाया है, हम भी साइलेंट हो जाते हैं, तुम तो बिगड़ ही गए हो, मुझे भी बिगाड रहे हो, बिगड़ोगी नहीं तो जानोगी नहीं, कि कितना मजा आता है, बाप्रे, त लेकिन इन प्रेमियों को देखते हुए जाना, इनका साउंड ओफ सालेंस सुनके, खुच सालेंट होने के लिए मेरे पास दोड़ी चलिया होगी, वन, टू, ट्री, पोर, फाइव, सिक्स, जड़ागा, एच, जड़ो मुझे, जड़ो मुझे, जड़ो, जड़ो मुझे, पिया, पिया, आई, शिवरामकृष्ण की बेटी है न, उसे हम लोगों ने किड्नेप कर लिया है, जड़ो उसे फोन दे, Sir, किसीने आपकी बेटी को किड्नेप कर लिया. आपसे बात करना चाहता है. किसने किड्नेप किया, जी? मुख्यमंत्री को पत्याग करना पड़ा, तो तुमारी बेटी खत्म हो जाएगी. देखे भाई साब मुख्यमंत्री के साथ मेरी कोई जाती है दुश्मनी तो है नहीं नहीं लिया तो नहीं तो तुमारी बेटी को तडपा तडपा के खत्म कर दूँगा हलो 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 क्या हुआ मेरी बेटी को क्या हुआ राजनीती से अगर मैंने सन्यास नहीं लिया तो वो वर्णा वो लोग वारी बेटी को मार देंगे सारा किया धरा सियम का है हम उसे किसे भी कीमत पर नहीं छोड़ेंगे मैं आपके पैर पढ़ती हूं हमारी बेटी को छुडा ली जी बेटी के भविशी के लिए राज का भविशे दाओं पे मतलगा पारवती है उठो अंदर जाओ जो सब सांभा उस लड़की को मारने की दंकी दी है शीवराम खुष् नेजी और तुम्हारा बाइं टैंक पैदान में धन्डे पे बैठे है नेरा भाई भी हाँ अभी भी सरकार को बरखास करना यही आपकी डिमांड है? नो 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 न hop not at all, मरखास नहीं होगी यह सरकार बहुमतवाली सरकार है, पहले हमारे मुख्यमंत्री एक, दो लोगों को छोड़ और बाकी और लोगों की सहमतिसे लोकेश्वर रा को बनाया गया और अब पार्वती देवी लोकेश्वर रा की मर्जी से इस पत्पर है जो की गलत है उनका इस्तिफा लेकर किसी सक्षम उमिद्वार को मुख्य बंत्री बनाया जाए यही मेरी डिमांड है स्रहीया आपकर पक्षका नाय लीडर है क्या है देखिए अमारे पक्षका नहीं होता तो मेरे साथ नहीं बैठता यह मेरा होने वाला जमाई है यह लड़का कौन है सर जनारदन नगर बस्ती के पान की दुकान वाले संभाजी का भाई संभाजी जी हाँ क्या कोई और सवाल है आपका सर नमस्कार सर अरे संभाजी आओ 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 सर यह आपके साथ बैठा है ऐसा है सर इसने स्कूल की पढ़ाई की है जिन्दगी की नहीं ऐसे में आप जैसे नेता के साथ इसे यहाँ पर संभाजी अब यह मेरा जमाई है तुम देखना अपनी तरह बड़ा नेता बनाऊंगा इसे सब आपकी दया है सर मेरी मां के साथ जो हुआ है मां के साथ गलत हुआ संभाजी तो फिर जनम लेंगी ए चलहार ले कराते हैं मेरी बेटी के लिए नहीं दिया जिस किसी ने मेरी बेटी का किट्नैप किया है वो खुद मेरी बेटी को मुझे सौप के जाएगा किट्नैप करने की जरुरत हमें क्यों पड़ेगी ऐसा घटिया तरीका हमारा पक्ष इस्तमाल नहीं करता आपका काम बहतर नहीं है इसलिए शिवराम क्रिश्न जी अविश्वास प्रस्ताव सम्मत करा रहे हैं जिसके वज़े से किड्नैपिंग हुआ ऐसा विपक्ष का आपके उपर आरोप है मैडम एक राज नीता के बहुत सारे दुश्मन होते हैं पाची का बहुमत मेरे साथ है इस बात का सबूत मैं कल ही आपको दूँगी परना आप इस्तिफा दे देंगी इस बात का खुला सा काल आप सब के सामने हो बस इतना ही नो मोर कमेंज क्यां मारा इस्ति-चुषिक अवार प्राम का अखतना शिटी को आग लगादो तंगें भरकादो हिंदु मुस्लिम आपस में लड़के मरने चाहिए किसने किया आप जानते हैं किस लिए किया ये भी आप जानते हैं कितने लोग मरे हैं ये देखने आएं क्या जो हुआ उसकी कोई गवाही नहीं देगा तो मैं किसे अरेस्ट करूँ आप नहीं जानते किसने करवाया हम आविश्वास प्रस्टा लाके स्रीयन से स्तिवा दिलवा रहे हैं इसलिए वो ऐसा कर रहे हैं उसे उसके बेटे और उसके भाईयों को अरेस्ट करके उनसे पूछ आज कीजिए ओल्ड सिटी एमेले को क्या हुआ हमारे मिनिस्टर की जान को खत्रा है ओल्ड सिटी को आग लगा दूँगा कर्फियू लगा दूँगा क्या से यह हैं? राजी का गुरे गार्षियाम बुर्दावार! राजी का गुरे गार्षियाम बुर्दावार! राजी का गुरे गार्षियाम तुमने! तुमने हैं इस शिवराम जी की बेटी को किडनैप करवाया है घरने पर बैठे लोगों पर गोलिया बरसाई परे भाई और शिवराम कृष्णी की जालने की कोशिच की तुमने गई लोगों को मार दिया What nonsense you are talking शिवराम कृष्टर जी की बेटी को किड्नाप करके लोगों को मारने से मुझे क्या फाइदा होगा कुर्सी के लिए पती को अपाहिच करने वाली आउरत है तुम लोग अब शेहर में कर्फ्यू लग चुका है अब उसे कुछ मत कहो है तुम लोग मर्द हो तुम है तुम अगर एक बाप की आउलाद हो तो आओ आजाओ मुझे हाथ लगा के दिखाओ है पती को अपाहिच बनाने वाली नीच औरत है तुम अस्पताल में मेरे भाई को कुछ वा तो तुम सब को खत्म कर दूँगा शिवराम कशन जी की बेटी को कुछ भी हुआ तुम सब को मसल द इसे अंदर जाने के लिए कहो जाकर अपने बते की सेवा करने के लिए कहो आजाओ अगर मर्द हो तो आजाओ आजाओ चलवाओ मैडम आप जानती है शहर का माहूल ठीक नहीं है इसे जाने दीजिए कुछ मत कीजिए ओके छोड़ दो से अस्पताल में अगर मेरे भाई को कुछ हुआ तो देख लेना मुझे कुछ भी नहीं हुआ भाई बेचारे मेरी वज़ा से मेरी वज़ा से मेरा साथ देने वाले वो सारी बाते बाद में देखेंगे पहले मेरे जमाई को क्या हुआ देख लीजिए डाक्टर साहब मेरा जमाई कैसा है अब जर्वेशर में है सर 48 आवर से पहले कुछ भी नहीं कह सकते हैं हे बगवान कृपा करो डाक्टर अपनी जान की मुझे परवा नहीं लेकिन मेरी जान से प्यारी मेरी बच्ची को प्यार करने वाले उस लड़के को बचा लीजिए चाहे तो मेरी जान मेरी जान ले लीजिए लेकिन मेरे जमाई को मेरे जमाई को बचा लीजिए बचा लीजिए डाक्टर मेरी मा को उन्होंने मुझसे छीन लिया, अब भाई को भी छीन रहे है, सीता मा नहीं थी तब भी आपका भाई आपके साथ था, जब आपका भाई बेहोश था, तब उसे होश मिलाने के लिए आपने संजीवनी भूटी मंगवाई, भाई से प्यार करने वाले आप जैसे भग को इतना वर्दान दीजे स्वामी, जै श्री राम, जै श्री राम, जै श्री राम, जै श्री राम, है, है पर नहीं है तुशन, मेरा नाम संभाजी है सर, इस वक्त यह क्या कर रहा है, मंदिर में दर्शन करने गया था सर, श्री राम्भक्त हूं सर, राम्भक्त है यह है, तिका लगा कर शैर में घुमेगा तो क्या होगा पता है, मांग मैं थे ж सर मैं तो रोज टिका लगा कर इस मंधिर में आता हूँ सर क्या तू जानता नहीं सिटी में 144 सेक्शन लागव चुका है दंगे भड़के हुए हैं तीका हटाओ सर मेरी तकलीफें दूर हो जाए ऐसी मनत मांग के टीका लगाया है मत मिटाइए सर नहीं तो मेरे भाई के लिए एँछा नहीं होगा तुम नहीं रहो गए टीका मिटाओ सर मुसलिम के लेवे पर दाढ़ी रखते हैं तो हम माथे पर टीका लगाते हैं सब लोगों की भलाइए करनी चाहिए ये बात हमें ये लिए टीका हमेशा याद दिलाता है इसलिए ये टीका मिटाने का किसी को अधिकार नहीं है सर नाटक करता है क्या सर अगर ये टीका मिटाने से शहर के दंगे शांत हो सकते हैं तो टीक हाई क्या मैं खुद को भी मिटा लूँगा लेकिन दंगों की वज़ा कुछ और है जैसे आप कह रहे हैं वैसे तो इस शहर में सभी शादी शुदा औरते बिना टीक है और चुणियों के विद्वाओं कित्रा दिखने लगेंगी सर बहुत बात करता है तो मेरा हाथ पकड़ा था तुने पकड़ो इस गुंडे को नहीं सर कोई आगे बताना राम की पूजा करके रहीम के हाथों बहुनी करने वाला पान की दुकान वाला संभा हूँ मैं तुम्हारी इस घटिया सोच से मेरा कोई संभन नहीं है मंदिर दिखता है तो हाथ जोड़के नमन करता हूँ और मस्जिद दिखती है तो नमाज भी पढ़ता हूँ मैं नहीं हिंदू हूँ ना मुस्लिम हूँ मैं रामभट हूँ इस शहर में धारमिक दंगे कभी नहीं भढ़के यहां जो होता है वो राजजी तिक चाले होती है मुसल्मानों की इद होती है तो हिंदू मुबारक कहते है। हिंदू ती पावली मनाते हैं तो मुस्लिम उन्हें शुब कामनाई देते हैं इस देश में हिंदू और मुसल्मान एक दूसरे की इज़त करते हैं मुसल्मान और हिंदू एक दूसरे से टार करते हैं इसलिए किसी ने दाढ़ी रखी, किसी ने टीका लगाया, पोल के इश्वर का अपमान करना खलत है। एए, देख क्या रहे हो, दंगे बढ़काने वाला आदमी यही है, पकड़ो इसे। ठीक है साब। एफाया तैयार की, तैयार है सर, पढ़ो, मैं हिंदू के भेस में आयसाई एजेंड हूँ, शहर में जो दंगे भढ़के हैं, धरने पर जो गोली बारी हुई, उसका कारण मैं, उसके दस्तखत ले। एए, दस्तखत कर, करना, तकरे किये बिना दस्तखत कर। सब लोग पकड़ो इसको, क्या है रे, क्या देख रहा है तु, हाँ, दस्तखत कर, कर दस्तखत, सुना नहीं, जल्दी कर, हेई, क्या रे, पाकिस्तान से ट्रेनिंग लेकर आया है क्या, हिंदुस्तान की ट्रेनिंग सार, इतना पावर सिर्फ यहीं है, तुम लोग क्या कर रहे हो बेवकूफ, इसके दोनों हाथ तोड़ दो, उसे दस्तखत करने के लिए मैं मजबूर करता हूँ, सांबा, अगर तुने उस पर दस्तखत नहीं के, तो मैं इस पर दस्तखत करूँगा, समझे, सार, मैं दस्तखत करता हूँ, इसे कुछ मत कीजिये, लक्ष्मी, मैंने दस्तखत कर दिया रहे हैं, घर चली जाओ, जाओ, जाब तब दिका जाओ, वो घर चली जाएगी, थोड़ा धीरज रखो, मैं छोड़ के आऊं सब, एक बालड़की मेरे दिमाग में चड़ गई तो उसे उतारना भी पड़ता है, तब तक तुम लोग बाहर जाकर पान खाकर आओ, जाओ, ठीक है सार, मेरी लक्ष्मी को खाच मत कराओ, तुम चली जाओ, लक्ष्मी जाओ, खिला चिला कर अपना ग बाइ-बाइ, अनो, थेंक्स, यस सर, सम्हा, सम्हा, हटो, हटो यहां से, तुम लोगों को बाप में देखूंगा, बया, सम्हा, सम्हा, अन्या हूए बगा, अन्या हुए बगाए हुए कि लड़की का सूर्या नाम के इस लड़के ने रेप किया है ऐसा केस दर्च हुआ है रेप हुआ नहीं पुलिस की गवाही है इस लड़की का जीजा आईयसाई एजिंट है और शहर में हुए दंगे फसाद का कारण वही है ऐसा पुलिस का आरव है उसका यह सूर्या गवाह है उसकी साली का रेप हुआ है इसका संबाजी गवाह है नौ यू कन प्रोसीड यहां स सामा की गवाई पर गौर करना गलात है सर क्योंकि सामा उग्रबादी है लेकिन उस बात का इस केस से कोई सम्मन नहीं है इसलिए अब रेप के केस के मामले में इस रड़की से कुछ सवाल पूछने की अनुमती मैं कोट से मांगता हूँ प्रसीग सूर्या ने तुमारे साथ जबरदस्ती रेप किया है ऐसा कहा जा रहा है जो भी कहना है साब साब कहो बोलो किया कैसे कैसे रेप किया अरे वकील साब यह तुमारी पांट दुकान नहीं है वोट है यहां चिलाया नहीं जाता मिस्टर कीप कॉइट क्यों मैडम जो पूछा है ओ हो उतारे कितनी बार किया उसने रेप इए बार कितने समय के लिए किया रोना धोना बंद करके गवाही दो बोलो क्या किया हां बोलो एक लड़की की इस्दत लुट गए और आप ऐसे सवाल पूछ रहे हैं अगर आपकी बेटी का रेप हुआ तो कौन सा कमड़ा उतार कहां कहां चुआ यह से पूछेंगे उससे यस बिल्कुल यही पूछूंगा as a lawyer it's my duty करेक्श सर आप जरूर पूछेंगे पूछना भी चाहिए क्योंकि आप तो बहुत सारे रेप के केस लड़ चुके हैं ना इसलिए तो सवाल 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 पे सवाल लगातार पूछते ज हो जाएंगे तो आपके पूछे हर एक सवाल का चुटकियों में जवाद देगी है ऐसे चुआ ऐसे कपड़े उतारे ऐसे नोचा आपके हर एक सवाल का पूरी पेशर्मी से जवाद देगी सर सब के सामने बोलेगी ऐसा हाँसा पहली बार हुआ है सर इसलिए बोल नहीं पार ही श्रमा रहिए उसकी कल्दी नहीं है सर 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 अगर आपके लिए गवाही माणे रखती है तो मैं खुद चश्मदीत हुं सर मैंने देखा質 मुझ से मुचिया सर मैं सब कुछ बताता हूं सर ना बताने के लिए किस ने कहा है आपको जो बताना है बेजी जग बीना डरह बताई इस कत घरे में आईए मिश्ट सुर्या प्लीज बताता हूँ आप सबको बताता हूँ सिर्फ बताओं नहीं दिखाओंगा भी जो बलातकार हुआ वो आपको पूरी डीटेल के साथ बता देता हूँ सुनिये न्याए मुर्ती जी मेरी आखों के सामने वलातकार कैसे हुआ ये सिर्फ सुनकर समझ में ना आए तो देख लीजिए सर ये मेरी शोट नहीं है सर उसकी ओड़नी है उसे ऐसे ही उतार के लपेट के फेख दिया ये मेरी बन्यान नहीं है सर उसका ब्लाउस है सर उसका ब्लाउस है उसे भी उतार के दूर फेख दिया ये मेरी पैंट नहीं है सर ये मेरी पैंट नहीं है सर उसका लहगा है उसे ऐसे ही ऐसे ही उसे उतार के फेख दिया सर जी जी पेंजी शर्माने की जरूत नहीं है सब कुछ आखे खोल के देखिए मैंने जो कपड़े उता रहे हैं वो मेरा जिस्म दिखाने के लिए नहीं सर मैं तो अन्याय सेहने वाली उस लड़की की फीडा दिखा रहा हूं सर और अब वकील सहब सुनिए उसने लक्षमी को कहा कहा च्छुआ ये पूरी की पूरी डीटेल के साथ आपको बताता हूं सुनिए सर यहाँ पर उसक Öसी ने पर हाठ डाला एक नाज़ूग फूल की तरह उसके जिस्म को कुचल के रख डाला उसने यहां से, यहां इसी कर्म से जन्म लेकर उसे ही शर्म सार कर दिया उसने सर उसने उसे यहां काटा, यहां काटा, हर जगे काटा वो बेचारी चिलाती रही, दया की भीक मांगती रही, भगवान का वास्ता देती रही लेकिन उस राक्षास ने उसकी एक ना सुनी, वो बेबस थी, उस राक्षास के सामने वो कर भी किया सकती थी, उसे भी एक औरत नहीं जर्म दिया ना, उसी औरत की इजद को उसने तार तार कर दिया, बर्बाद कर दिया, जानवर समझ के उसने जानवर की तरह इस्तेमाल किया सर अगर आपको अभी मेरी बातों पर यकीन नहो तो उससे बुला कर फिर से बलातकार करने के लिए कहिए और सब कुछ अपनी आखों से देखिए सर आखों से देखने के बाद शायद आप हमें न्याए दे पाए सर आपकी समार कट क्यों नहीं गई अरे सामा भाई जैसे छोटे बच्चे आइस क्रीम चाहिए आइस क्रीम चाहिए कहके रोते हैं वैसे तुमने आए चाहिए कहके क्यों रो रहे हो गलत बात गलत बात गलत बात बाई तुम्हें जो चाहिए उस हिसाब से पैसे अपनी थैली में भर कर यहाँ आना चाहिए था यही बात है ने सर क्योंकि यह तो खुला बाजार है यहाँ पर लोग न्याय खरीद सकते हैं असल में यह न्याय आला नहीं है यहाँ आने वालों के साथ मोल भाव करके न्याय बेचने की जगह न्याय की दुकान है यह सुप्रमन्यम बिहेव योर्सल्फ इस इस कोर्ट अफ लॉव प्लीज गो आउट अधरवाइस आई विल गेट यू थ्रोन आउट नमस्टे कवाहों के बयानों के अधार पर ये अधालत इस नतीजे पर पहुंचती है कि केस करने वाली लक्षमी नाम की इस लड़की का केस मेरे सामने मौजूद मेडिकल रिपोर्ट्स के अधार पर बे बुनियाद और जूटा है कपड़े उतार के बढ़िया कैब्रे किया तुने वहाँ पर चिला कर बोलने से धर्ती फट जाएगी और निया निकल कर आएगा क्या उससे उतारना है तो कपड़े उतारो कुतरना है तो पर कुतर दो कि इतने बड़े ड्रामे में एक चोटा सा चेंज करना था तुम्हारी जग्या अगर तुम्हारी सालीने कपड़े उतारे होती तो बड़ा मज़ा आता था कि ओ कि लेकर आया था साम्हा को मैं लेकर आया था सांभा को यह कंख संभाइ से हन्याज मिलेगा लेकिन आपने क्याग आपने क्या किया इस लड़की के सिर्फ इज़त चली गई उसके सिर्फ कपड़े उतर गए लेकिन आपके घलत फैसले के कारण इस नियाले के तो सब कुछ लुट गया है आप ने क्या बना दिया मेरे सामा को रहे बदमाश चुप चाप यहां से निकल जा पुली स्टेशन में इतनी मार खाने के बाद भी तुझे अकल नहीं आई लगता है तेरी अकल घास चरने गई है या तू पागल हो गया है आखे फाड़ फाड़ कर क्या देख रहा है बे आखे फोड़ दूंगा तेरी बचाओ सांभा मेरा खून कर देगा बचाओ बचाओ अरे दर्वाजा कोलो बरना यह मुझे मादा लिगा अरे मुझे बचाओ दर्वाजा कोलो प्लीज दर्वाजा कोलो कि माफ करतो सांभा मुझे मत मरो पुलिस का काम होता है चरता की रक्षा करना लेकिन तू परिशान करता है तुझे जीने का हक नहीं है तो बाई ए यह बाई यह बहुत कि अगर अगर तो पान की दुकान चलाने वाला मैं ऐसा क्यूं बंदा मेरे बेचारे भाई की यह हालत क्यों होती सर त्यूटी करने के लिए आए हैं सांभा का भाई छोड़के सब लोग बाहर आईए पूरे होस्पिटल को पुलिस ने घेर लिया हैं जो बाहर नहीं आएगा उसकी जिम्मेदारी हमारी नहीं है कम ओन हर्यब वो आपकी जान बचाने वाला नहीं है सर लेने वाला है आप जाईए सुनिये द्या करके आप सब लोग यहां से निकल जाईए मेरी वज़े से आप मेंसे किसी को तकलीफ नहीं होनी चाहिए प्लीज जाईए भीड का सहारा लेकर वो भागना चाहे ध्यान से चक करते हैं चलो वाल वाल कमन वाल कुछ एक कानår कमन कमन कर दो कर दो है डुर्णीे स्पिलFrाइबडी स्पूम पाल마 करता। हूए झाय। हूए सर, मुझे और मेरे भाई को मारने के लिए उन्होंने पुलिस भेजी थी, किसी को नहीं छोड़ा सर, सब की पिटाई की, मैंने अपने भाई को बचाया ऐसे कितने लोगों को मारोगे संभाजी, आज दस को मारोगे, कल सो को, पर सो हजार को और फिर संभाजी, वाच्मेन जिस घर की नौकरी करता है, वो उस घर के लोगों के लिए जान भी देता है पुलिस भी वैसी ही है, जो सत्ता में होगा, उसी की बात मानेगी कि हमारे सत्ताधिश बुराई पर चल रहे हैं इसलिए पुलिस भी गलती कर रही है संभा जी मुझे मेरी बेटी मिल जाए तुम्हें न्याय मिल जाए इस दंगे फसाद के गवाह एक सी एम लोकेश्वर राव हमें चाहिए उन्हें उनकी पत्नी ने अपाहिज कर रखा है उन कि अच्छन को पत्त्तर वा है कुछ खार लाय अ गुश हृ हाँ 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 आप खफाँ हाइग आइग ऑग का हाइग वाइग का ओूौ अ फुट अछ अशुट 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 पाइग ईशुट मूुट रह हुप अग अब अ कि ऐखा कि निया को भी कर व म म म कर आऴ साफ हुरक टॉॉॉ हु ! झाख ! तॉॉॉ कर दो कर दो कर दो कि लोकेश्वर राव को ले आया हूं सार शाबास तुम बात के पक्के हो सांभाजी तुमने इन्हें नहीं बचाया इस राजी को बचाया है अब एक नेता का इस्तेमाल करके हम क्या कर सकते हैं यह मैं तुम्हें दिखाता हूं नमस्ते सर्फ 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 नमस्ते भाई यो रहे, उस संभाजी के भाई को और साथ वाले निताओं को गोली मारने को कहा, तुमने मुझे भी गोली मार दी, इडियट सॉरी भाई, गैस स्मोक बॉम के वज़े से किसे किसे गोली लगी, कुछ पता नहीं चला संभाजी का भाई मरना चाहिए, मेरी बेटी इस देश की एक बड़ी नेता बननी चाहिए, बहुत बड़ी नेता बननी चाहिए अपनी बेटी की किड्नैपिंग मैंने की है, इसका शक किसी को नहीं हुआ मैंने जो यह से प्लाइनिंग की है उसे बिना सोचे समझे सारे MLA सपोर्ट करके मुझे CM बनाएंगे अरे वो आ गई, अरे वो आ गई, अरे बापने, ओ मा डरिये मत, मैं आपकी जान लेने नहीं आई हूँ हम लोग आपस में लड़ाई करते रहेंगे, तो कोई और कुरसी हत्या लेगा, वो CM का पद आप ही ले लिजे, मैं आज के बाद मेरी तोलसी की प्रदिक्षना करते हुए पुझा करूँगी नहीं, नहीं, तुम मुझे अब तो CM बना दोगी, फिर दो दिन बाद मुझे मार कर, राजनीतिक सहानभूती पाकर तुम तो फिर से CM बन जाओगी ऐसा मत सूचिये नहीं, तुम्हारे पती व्रता के ढोग के चक्कर में अब मैं पढ़ने वाला नहीं हूँ, मुझे CM का पद नहीं चाहिए, तुमसे मुझे जान बचानी है, ओ मा, बापने है, शिवराम कृष्ण जी, मुझे इस औरत के सामने से कहीं दूर ले चलिये, तुलसी देवी जी, आपके काले कर्टूतों की गवाही आपके पती दे रहे हैं, आप साफ साब बताइए, आपने गल्तियां की हैं की नहीं, आप इससे क्यों पूछ रहे हैं, इस पर एफाई यार दर्स करके पूलिस में दे दिए, मेरा इस्तिफ़ा, नहीं सर, आप मुख्यमंत्री का पद स्विकार कीजिये सर, मैं क्या करूंगा पद लेकर, जन सेवा के लिए पद ज़रूरी नहीं होता, आप मैंसे कोई बन जाई है न, कोई काबल आदमी स्यम बनेगा तो बहुत अच्छा होगा, ऐसा कौन है सर, आपसे बैतर इस राज्य में और कौन है सर, देखिए सर, यह मौका आपको नहीं मिल रहा है, बलकि इस राज्य को मौका मिल रहा है, स्यम बन के आपका मान नहीं पड़ेगा सर, बलकि इस कुर्सी का मान बढ़ेगा सर, आप ना कहेंगे तो बस्ती में हाथ महत्याए होंगी, ठीक है, आप लोग बोल रहे हैं तो स्यम बन जाता हूँ, अलो, बच्ची भागने की कोशच कर रही थी, पकड़ लिया, क्या कहा, भाग रही थी, सुनो, यह मत सोचो कि वो मेरी बेटी है, उसके हाथ पैर बांद कर वहां पर रखो मैं जब तक सीम का पद ग्रहन नहीं कर लेता तब तक मेरी बेटी को वहां से निकलने मत देना चोकनने रहो मैं अपने पती को अच्छा समझ रही थी लेकिन मैं गलत थी थैंक्यू माजी पुराणों में चरित्रों में कहीं ना कहीं हर बुरे इंसान की पत्नी पति व्रता होती है यह बात आपने साबित कर दी आप चिंता मत किजी आपकी बेटी को हम बचानेंगे थैंक्यू कौन था भाई किसने तुम्हारे भाई पे गोली चलवाई थी सीम तुलसी देवी और उसके लोगों ने शिवराम कृष्ण की बेटी को किसने अगवा किया तुलसी देवी ने सामहा इंसान अपनी जिन्दकी में एक ना एक बार कंफ्यूस जरूर होता है और राजनेता इस बात का फाइदा उठाते हैं सत्ता पाने के लिए अपनों को मौत की घाट तक उतार देते हैं उसके बाद भी जो लोगों की नजरों में अच्छा बनके रहता है उसी को राज शिवराम कृष्ण और दूस संदा नहीं बचेगा नहीं मुझे भूख नहीं है मुझे जाने दीजी अंकल है चप चप खाना खा झार उसी प्रया उसाल रोगों कर अजरों मुझे प्र छ कर प्रीजी लोगों की जाए जाने जाना वा की उनने गराण। हुआ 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 हु जड़ेह, नड़े औरिक उन्याप हो सबती है यफ इच हुआ कड़ अगोर भाए एख अवोर अवू न रख भाए शडान अ आडू अवगा हुआ अवगा हुआ अख अजू जगज कड़ी बूल खार अबुछ्यद छॉष्छूद अविश ध लुगा टॉप हुआ अजजु अजट करे लूर तो हुआ फर खार अब डोर पहले आप मुझे मेरे डैडी के पास ले चलिए मेरे साथ क्या हुआ होगा वो सोचकर परिशान हो रहे होंगे क्योंकि मुझे बिना देखे वो एक दिन भी नहीं रह पाते लीज तुम्हें किड्नाप करवाने वाले तुम्हारे पिता ही थे तुम्हारा प्यार उन्हें मन्जूर नहीं था इसलिए मेरे भाई को मरवाने की कोशिश की तुम्हारे पिताने मख्य मंत्री बनने के लालच में दंगे फैला के मौत का तांडव किया तुम्हारे पिताने कि शिवराम कृष्ण जी राज्य के मुख्य मंत्री हां सांभा जी अच्छे समय पर आये हो शपत क्रहंट करने जा रहा हूं चलो चलो हर काम से पहले आप अपनी बेटी का चेहरा देखते हैं ना सार इसलिए आपकी बेटी को लेकर आया हूं कि बेटी प्रिया कि अनल की बेटी प्रिया कितनी सुख गई हो तुम कहां थी बेटी मैं कितना याद करता था तुम्हें प्रिया अगर मेरी मा कहें कि मैं तुम्हारी बेटी नहीं हो तो भी मुझे शर्म नहीं आती लेकिन तुम मेरे बाबो ये कहने में मुझे शर्म आ रही है तुम्हेरा असली रूप तुम लोगों को पता चल चुका है गड़ सामभा जी इस पद तक पहुचने के लिए मैंने क्या कुछ नहीं किया है कोई आड़े आया तो मा बाप बीवी बच्चे मैं किसी को भी नहीं बख्षूंगा सब को मार कि उनकी लाशों पर से चल कर उस कुर्सी पर बैठूंगा मैं उस कुर्सी पर बैठूंगा मैं जो कह रहा हूँ अगर सीधी तरह से नहीं मानोगे तो एक कदम भी आगे बढ़ा तो इसकी चान ले लूँगा नो मॉर मूउमेंट्स चलो ओट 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 थेख लो आपके नेता होने वाले मुख्यमंतरी शिवराम कृष्ण का असली रूँग अपनी बैटी को राजनी तिक फायदे के लिए किटनैप करवा के बेवजे धरना धर के उस पर गोली बारी करवा के कई लोगों की जान लेके 144 सेक्शन लगवा के लोगों को तकलीफ में डालने वाला नीच इंसान है ये जब बोल हाँ या नहीं बोल दे सच है, सच है सब के सामने बोल सच है, मैंने ही करवाया सब पान की दुकान चलाने वाले सामहा को किलर सामहा बना दिया राम भजन करने वाले इन हाथों को खून से रंग दिया तूने सफेद गपड़े बेहन के अच्छी बाते बोलने वाला एक ठोंगी है तूँगी अगर तुझ जैसे की मर्जी चले तो अपनी मा के चमड़े के जूते बनवालेगा खुद उचा बनने के लिए अपनी मा की लाश में ख़ड़ा हो जाएगा सामहा ची प्लीज मुझे मत मारो तुझ जब मा के पेट में था तब तुझे पता नहीं था कि तुम मर्द है इसलिए तेरी मा सिंदा बच गई मुझे मत मारो तेरी मा की किसमत अच्छी थी क्योंकि तुझे पैदा होने से पहले पता नहीं था कि तुम मर्द है तुझे माफ नहीं करूँगा तुझ जहसों को माफी नहीं मिलनी चाहिए! नहीं मिलनी चाहिए! नहीं मिलनी चाहिए! मुझे मुझे मुटपरो! यहीं मिलनी चाहिए! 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 झाल